जय हिंद साथियों, आज haryana gk में आप हरियाणा के ऊर्जा संसाधनों के बारे में पढ़ांगे, यानी हरियाणा में जो ऊर्जा है उसके लिए कौन-कौन से संसाधन उपलब्ध हैं। ऊर्जा जो है, ऊर्जा कई प्रकार की हो है, लेकिन आपा जो यो तो इस टॉपिक में पढ़ांगे वो विद्युत ऊर्जा के बारे में पढ़ांगे कि हरियाणा में जो बिजली है वो किस किस प्रकार से किन किन संसाधनों से हमें प्राप्त होती है। तो बिजली जो है उसने शुद्ध हिंदी में आप विद्युत कहांगे, यानी विद्युत। तो विद्युत के बारे में अगर आप जिक्र करा तो सबसे पहले ये पता होना चाहिए कि विद्युत का जो बोर्ड है, यानी विद्युत बोर्ड या बिजली बोर्ड कह सका हाँ, कि हरियाणा का जो बिजली बोर्ड है वो कब बनया। सबसे पहला प्रश्न तो ये बनेगा, हरियाणा बिजली बोर्ड की स्थापना कब हुई? तो वो डेट है हरियाणा बनते ही, यानी अगले ही साल 3 मई 1967। तो हरियाणा बिजली बोर्ड की स्थापना कब हुई है? 3 मई 1967 को हुई है। पहला पॉइंट याद हो जाएगा, 3 मई 1967 को हरियाणा बिजली बोर्ड की स्थापना हो गई है। ठीक है, बिजली बोर्ड की स्थापना होते ही जैसे 1967 में हरियाणा के अंदर पहले चुनाव हुए थे, 1967 में चुनाव के बाद पहला जो मुख्यमंत्री या निर्वाचित मुख्यमंत्री जो है वो राव बीरेंद्र सिंह बने, उनकी सरकार गिरा दी गई, राष्ट्रपति शासन लग गया। फिर जो है मुख्यमंत्री बंसीलाल जी बने हैं, यानी बंसीलाल जी मुख्यमंत्री बनने के एक दो साल का उन्हें टाइम मिला, तो उनतीस नवंबर, उनतीस नवंबर 1970 की बात है, 29 नवंबर 1970 की बात है, बंसीलाल जी की सरकार थी और चौधरी बंसीलाल जी ने पूरे के पूरे हरियाणा में बिजली पहुंचा दी थी, पूरे के पूरे हरियाणा यानी सभी गांवों में। ठीक है, तो हरियाणा पूरे भारत का ऐसा पहला राज्य बना था जिसके हर गांव हर घर तक लाइट पहुंच गई थी 29 नवंबर 1970। इसकी घोषणा तत्कालीन प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी जी ने स्वयं करी थी और कौन से गांव से करी थी? उचानी कला एक गांव है, उचानी कला जो पड़ा है करनाल में। ठीक है जी, ये तो बेसिक सी अपन जानकारी ली है कि 1967 में बिजली बोर्ड अपना स्थापित हो गया है। उसके बाद 29 नवंबर 1970 को हरियाणा के हर गांव में बिजली पहुंच गई और किसके शासनकाल में पहुंची है? चौधरी बंसीलाल जी का शासनकाल में पहुंची है। ठीक है भैया, अब अगली जो डेट अपन याद करनी है वो याद करनी है 1997 की। 1997 में क्या होया, जो हरियाणा बिजली बोर्ड है यानी जो अपना हरियाणा का बिजली बोर्ड है वो दो भागों में बट गया। बिजली बोर्ड जो है उसको दो भागों में बांट दिया गया। एक तो है हरियाणा।
एक का नाम धर दिया हरियाणा बिजली उत्पादन निगम लिमिटेड, हरियाणा बिजली उत्पादन निगम लिमिटेड या हरियाणा बिजली उत्पादन निगम। और जो दूसरा है उसका नाम धर दिया हरियाणा बिजली वितरण निगम, बिजली वितरण निगम, समझ रहे हो। तो हरियाणा बिजली बोर्ड को दो प्रकार से बांट दिया गया, यानी एक तो उत्पादन की यूनिट बना दी और दूसरी वितरण की। उत्पादन का मतलब है कि या जो यूनिट है या बिजली बनाओगी, इनका काम केवल और केवल बिजली बनाना होगा, बिजली बांटने का, मीटर लगाने का काम, बिजली, बिजली में कितना बिल आओगा, इनका कोई काम नहीं है। और जो वितरण निगम है इनका बनाने की कोई टेंशन नहीं, इनने केवल और केवल बनी बनाई बिजली बांटनी है, लोगों तक पहुंचानी है, फिर उसके पीछे लेने हैं, फाइन लगाना है, छापे मारने, जो भी काम है वो हरियाणा बिजली वितरण निगम के अंडर आओगा, ठीक है। ऐसी जो घटना है वो कब हुई, उन्नीस सौ सतानवे में हुई है, याद हो जाएगी। फिर अगले ही साल यानी उन्नीस सौ अट्ठानवे की बात है, उन्नीस सौ अट्ठानवे में, उन्नीस सौ अट्ठानवे के अंदर हरियाणा में बिजली विनियंत्रक आयोग बनाया गया। बिजली विनियंत्रक आयोग यानी बिजली को कंट्रोल करने के लिए एक आयोग बनाया गया। हरियाणा जो है बड़ा हो गया और पूरे हरियाणा में बिजली पहुंच गई थी, इसीलिए जो बिजली वितरण निगम है, ठीक है, उन्नीस सौ अट्ठानवे में इस आयोग के तहत अगले ही साल उन्नीस सौ निन्यानवे में जो हरियाणा का बिजली वितरण निगम था, जो वितरण निगम है अभी अभी हमने पढ़ा, वितरण निगम के भी दो टुकड़े कर दिया, यानी उसको दो हिस्सों में बांट दिया गया, ठीक है, उत्तर हरियाणा के लिए अलग और दक्षिण हरियाणा के लिए अलग। जो उत्तर हरियाणा का था उसका नाम धर दिया उत्तर हरियाणा बिजली वितरण निगम, उत्तर हरियाणा बिजली वितरण निगम, इसका नाम तो धर दिया उत्तर वाला का उत्तर हरियाणा बिजली वितरण निगम। और जो दक्षिण वाला है उसका सिंपल सी बात है, नाम ही बदलना, उत्तर से दक्षिण, उसका नाम रख दिया दक्षिण हरियाणा बिजली वितरण निगम, ठीक है भैया, याद कर लोगे। यानी जो उत्तर हरियाणा उसमें बिजली यो पहुंचा होगा और जो दक्षिण हरियाणा उसमें बिजली दक्षिण हरियाणा बिजली वितरण निगम पहुंचा होगा, ठीक है। आपने देखा भी होगा इसकी शॉर्ट फॉर्म दक्षिण हरियाणा बिजली वितरण निगम D H B V N पढ़ा होगा। उत्तर हरियाणा में डी की जगह यू हो जाएगा, समझ रहे हो। इसमें प्रश्न बनेगा कि उत्तर हरियाणा जो बिजली वितरण निगम उसका मुख्यालय कौन सा है, हेडक्वार्टर कहाँ है, तो उसका हेडक्वार्टर है पंचकुला में, ठीक है भैया, याद हो जाएगा ना। और जो दक्षिण हरियाणा बिजली वितरण निगम है इसका जो हेडक्वार्टर है, मुख्यालय है, वो है हिसार के अंदर, हिसार में, ठीक है, याद हो जाएगा। तो ये तो मेन मेन जो बिजली बोर्ड से जानकारी थी। अब है बिजली बने कैसे की, ठीक है। बिजली जो बनेगी उसके जो बेसिक तरीके हैं, बिजली बनाने के लिए दो बेसिक तरीके हैं। एक तो है परंपरागत तरीके, परंपरागत तरीके, और दूसरा है गैर परंपरागत।
परंपरागत का मतलब है जो परंपरा से ही चले आने लग रहे हैं, यानी जो अपने बुजुर्ग हैं, अपने बाप दादा के समय से चले आने लग रहे हैं, उनको परंपरागत तरीके बोलते हैं। जैसे कोयले से बिजली बना ली, पानी से बिजली बना ली, गैस से बिजली बना ली, समझ रहे हो। और गैर परंपरागत का मतलब जो पुराने समय से नहीं, यानी जो परंपरा से नहीं चले आ रहे, जो नए टेक्निक नई तरीके ये फिलहाल चल रहे हैं, जैसे नाभिकीय विखंडन है, सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा, ये फिलहाल के तरीके हैं। सौर ऊर्जा आप कहोगे सूर्य तो पहले से है, सूर्य बहुत पुराना है, लेकिन सूर्य से ऊर्जा बनाने की टेक्निक, बिजली बनाने की टेक्निक अभी आई है कुछ सालों से, इसलिए वो गैर परंपरागत में आओगी। तो अभी हम परंपरागत भी पढ़ेंगे और गैर परंपरागत तरीके भी पढ़ेंगे, ठीक है जी। चलो, अब बिजली जो है वो कैसे बनती है वो आप यहाँ एक बार यूट्यूब पर वीडियो देख लेना, ठीक है, इसमें वो लंबी हो जाएगी नहीं तो वीडियो। अब हम समझेंगे परंपरागत तरीके। परंपरागत जो तरीके हैं उनमें बिजली है वो कोयले से भी बनेगी, कोयले से बनेगी उसने बोले अगर थर्मल पावर प्लांट। क्या बोलेंगे कोयले से बनने वाले को? थर्मल पावर प्लांट, यानी हिंदी में बात करोगे तो तापीय विद्युत केंद्र। तापीय विद्युत, तापीय मतलब कोयला और विद्युत का मतलब है बिजली, तापीय विद्युत केंद्र, ठीक है। तापीय का मतलब वैसे ताप होता है, थर्मल, ठीक है। दूसरा जल से बनेगा, जल यानी पानी से बने तो उसको बोलते हैं जल विद्युत केंद्र या दल जल विद्युत परियोजना, याद कर लोगे। गैस तो बने तो गैसीय विद्युत परियोजना, ठीक है, याद हो जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। चलो, तो हरियाणा में जो कोयले से बनने वाले पांच हैं, पांच, जल से बनने वाले दो विद्युत केंद्र हैं, और गैस से जहां बिजली बना है वो एक है, ओनली केवल एक, ठीक है। चलो एक एक करके पढ़ांगे। नंबर एक पर जब पहला नंबर है पानीपत तापीय विद्युत केंद्र का, पानीपत तापीय विद्युत केंद्र का है पहला नंबर। साथियों जो तापीय वर्ड है, सिंपल सी बात, तापीय वर्ड लिख रहा है तो इसमें कोयले का यूज होता है, बार बार बताने की जरूरत है नहीं। पानीपत तापीय विद्युत केंद्र, दो तीन प्रश्न पूछे जाएंगे इस टॉपिक तक। सबसे पहले इसकी स्थापना कब हुई है? स्थापना हुई एक नवंबर उन्नीस सौ उनासी ने, सेवेंटी नाइन, ठीक है, एक नवंबर उन्नीस सौ उनासी को इसकी स्थापना हुई, सबसे पहला पॉइंट। दूसरा पूछेंगे कौन से गांव में हुई, तो एक आसन गांव है, आसन गांव, स्थापना हुई आसन गांव में। सीधी बात है पानीपत से पता लग रहा है आसन गांव कहाँ है, पानीपत में, याद कर लोगे, ठीक है। तो पहला पॉइंट क्या है कि स्थापना कब हुई, दूसरा है स्थापना कहाँ हुई, और तीसरा कितनी क्षमता है, उत्पादन क्षमता कितनी है, कितनी बिजली बना सका है। इसमें बिजली बन सका है तेरह सौ सड़सठ पॉइंट आठ मेगावाट, ठीक है। तीन पॉइंट याद करने हैं, पहला है कि कब स्थापना हुई, कहाँ हुई और कितनी उत्पादन क्षमता है। और कोई अनदर पॉइंट बना है, जैसे पानीपत तापीय विद्युत केंद्र का दूसरा नाम है देवीलाल तापीय विद्युत केंद्र, यो भी पूछ सका है, देवीलाल तापीय विद्युत केंद्र, ठीक है। तो पानीपत तापीय विद्युत केंद्र तो सब बता देंगे पानीपत के अंदर है, लेकिन इसका नाम दूसरा करके पूछ लिया कि देवीलाल तापीय विद्युत केंद्र कहाँ है, तो भी सेम बात यही है, और कहाँ है, पानीपत में, याद हो जाएगा। चलो आगे बढ़ाएंगे, अगली है जो योजना अरावली सुपर तापीय विद्युत परियोजना। अरावली सुपर तापीय विद्युत परियोजना, इसमें भी जो अरावली सुपर तापीय है, तापीय का मतलब है कोयले से ही बिजली बनती है। अरावली सुपर तापीय विद्युत परियोजना, सबसे पहला पॉइंट कब बनी? 4 मार्च 2011। दूसरा पॉइंट कहाँ? तो ये बनी है जाड़ली में, और जाड़ली जो है पड़ा है साथियों झज्जर में, जाड़ली झज्जर में, याद हो जाएगा, ठीक है। आप पूछेंगे इसकी उत्पादन क्षमता कितनी है, इसकी उत्पादन क्षमता है 1500 मेगावाट, ठीक है। तीसरा कोई अनदर पॉइंट पूछ लेगा भाई इसका दूसरा कोई नाम है, बिल्कुल है, इसका नाम इंदिरा गांधी भी है, दूसरा नाम इंदिरा गांधी। जैसे पानीपत आली का नाम था देवीलाल का नाम पे और इसका नाम है इंदिरा गांधी का नाम पे, तो इसका दूसरा नाम क्या है? इंदिरा गांधी सुपर तापीय विद्युत परियोजना, याद कर लोगे जी, ठीक है। और कोई एक्स्ट्रा पॉइंट पूछे तो पूछ लेगा इसको कोयला कहाँ से प्राप्त होता है, तो इसको कोयला प्राप्त होता है महानदी कोल फील्ड से, महानदी कोल फील्ड से, याद कर लोगे, इससे ज्यादा तो क्या पूछेगा, खैर ठीक है, याद कर लोगे जी, बहुत आसान सी बात है, ठीक है। चलो अगला है महात्मा गांधी तापीय विद्युत परियोजना। तापीय की बात कर रहे हैं तो लिखने की जरूरत नहीं है, तापीय विद्युत परियोजना, सारी तापीय की बात कर रहे हैं, 5 तक आपा, ठीक है। इसकी स्थापना 2012 में, कौन सी जगह पूछेगा? झज्जर में। फिर उत्पादन क्षमता पूछेगा 1320 मेगावाट। इसमें 2 यूनिट हैं, कितनी होंगी बटे में 2 करोगे तो 660 60 ऐसे कुछ करके 660 मेगावाट की एक है, तो 2 मिलाओगे तो कितनी बन जाएंगी? 1320 मेगावाट, ठीक है। तीन बात याद करनी, पहला इसका नाम याद करो, फिर तीन बात है, पहली इसकी डेट कब स्थापना हुई, कहाँ हुई, उत्पादन क्षमता यानी बिजली कितनी बना सके, बस बात खत्म, ठीक है। अगली जो है अपनी तापीय परियोजना वह दीन बंधु छोटू राम जी का नाम पर है, दीन बंधु छोटू राम तापीय परियोजना है। सीधी बात है, तापीय का मतलब है कोयले से इसमें बिजली बना है, ठीक है। अब पहली बात कब बनी है? 14 अप्रैल 2003, या डेट पूछेंगे 14 अप्रैल 2003 डेट पूछेंगे। फिर जगह बताओ, यमुनानगर, कौन सी जगह, स्थापना कहाँ हुई है? यमुना नगर में इसकी स्थापना हुई है। उत्पादन क्षमता पूछेंगे तो 600 मेगावाट, तीन चार बात याद करनी, 600 मेगावाट। और कोई एक्स्ट्रा बात पूछेगा तो क्या पूछ लेगा भाई दीन बंधु छोटू राम जो परियोजना है ये हरियाणा की ऐसी पहली परियोजना है जिस जो निजी कंपनी का हाथों में सौंपी गई है, यानी ऐसी पहली परियोजना है जो प्राइवेट कंपनी का हाथों सौंपी गई है, बस प्राइवेट कंपनी के हाथों में सौंपी जाने वाली पहली हरियाणा की परियोजना है दीन बंधु छोटू राम तापीय विद्युत परियोजना, याद हो जाएगा। अगली पाओगे अपनी राजीव गांधी। राजीव गांधी जो परियोजना है तापीय परियोजना है, ठीक, ठीक है, तापीय विद्युत परियोजना, ये है 24 अगस्त उन 2010 में, 24 अगस्त 2010 में इसका, इसकी स्थापना हुई है। कौन सी जगह पर? खेदड़, और ये खेदड़ पड़ा है हिसार में।
इसकी कुल उत्पादन क्षमता की अगर हम बात करें तो 1200 मेगावाट इसकी कुल उत्पादन क्षमता है। और एक बात और, हरियाणा की ये ऐसी पहली परियोजना है जिसको मेगा परियोजना घोषित कराया गया। यानी हरियाणा की ऐसी पहली परियोजना कौन सी है जिसको मेगा परियोजना घोषित किया गया? तो उत्तर आना चाहिए और उत्तर है भी राजीव गांधी तापीय विद्युत परियोजना, जो खेदड़ हिसार में पड़ा है, जिसकी कुल उत्पादन क्षमता 1200 मेगावाट है। ठीक है भैया, याद हो जाएंगे। चलो, ये थी अपनी तापीय विद्युत परियोजना। अब बारी है जल विद्युत परियोजना की। जल विद्युत परियोजना हरियाणा में केवल दो ही हैं। पहली है अपनी पश्चिमी यमुना नहर विद्युत परियोजना, जिसकी स्थापना जो है वो हथिनी कुंड और दादूपुर के बीच में करी गई थी। हथिनी कुंड और दादूपुर के बीच में, और ये जगह जो है वो यमुना नगर में पड़ा है। तो अल्टीमेट बात ये यमुना नगर में है। कहाँ है? यमुना नगर में। याद हो जाएगा। ये 1980 में इसकी स्थापना करी गई थी और इसकी कुल क्षमता जो है वो बासठ पॉइंट सात मेगावाट, यानी थोड़ी ही क्षमता है। 1990 में सरकार ने इसको मान्यता भी दे दी थी और चार विद्युत केंद्रों की इसमें स्थापना भी कर दी थी, लेकिन फिलहाल ये एक्टिव नहीं है, इतना एक्टिव नहीं है, बिजली नहीं बनती ज़्यादा। चलो अगला है अपना काकरोई सूक्ष्म जल विद्युत परियोजना। काकरोई सूक्ष्म जल विद्युत परियोजना, नाम से ही स्पष्ट है ये कौन सी जगह पर है, काकरोई जगह पर है। और काकरोई पड़ती है सोनीपत में। कहाँ पड़ा है जी? सोनीपत में पड़ा है। तो पहली बात कहाँ है ये? सोनीपत में है। दूसरी बात है इसकी स्थापना कब हुई? इसकी स्थापना हुई है तीन नौ के उन्नीस सौ निन्यानवे में। कब हुई? उन्नीस सौ निन्यानवे में। कहाँ हुई? काकरोई सोनीपत में। ठीक है, इसकी उत्पादन क्षमता फिलहाल 300 मेगावाट है और शुरू करी गई थी 100 से। याद कर लोगे। हरियाणा की पूछी जाते एकमात्र जल विद्युत परियोजना यही है, वो तो ऐसे ना कम चलाओ नॉर्मल है। तीसरी गैस से बिजली बनाने वाली यानी गैसीय विद्युत परियोजना। गैसीय विद्युत परियोजना जो है वो केवल और केवल हरियाणा में फरीदाबाद में एक्टिव है, फरीदाबाद। और इसकी कुल उत्पादन क्षमता बहुत ज्यादा है, यानी 1500 मेगावाट उत्पादन क्षमता। पूरे हरियाणा की बात करें तो पूरा हरियाणा बिजली उत्पादन करने में सक्षम है ग्यारह हजार सात सौ मेगावाट। ठीक है, याद कर लोगे यहां तक। चलो अब ये अब न पढ़े थे परंपरागत विद्युत उत्पादन के तरीके, अब हम वो तरीके पढ़ेंगे जो गैर परंपरागत हैं, यानी जिनसे जिनका हम परंपरा के रूप में यूज नहीं कर रहे, नए तरीके नई टेक्निक हैं। उसमें सबसे पहला आता है नाभिकीय ऊर्जा संयंत्र। नाभिकीय ऊर्जा संयंत्र क्या होता है जी? ना थोड़ी बहुत भी साइंस पढ़ेगी उनको पता है कि एक परमाणु है और परमाणु के बीच में उसका सेंटर यानी केंद्रक होता है।
और उस केंद्रक के बीच में, केंद्रक के अंदर न्यूट्रॉन और प्रोटॉन हो, न्यूट्रॉन और प्रोटॉन। जब उस केंद्रक को यानी नाभिक को तोड़ा जाता है, ये नाभिक है, इसको तोड़ा जाता है, इसको तोड़ने को बोलते हैं विखंडन, नाभिकीय विखंडन। और उस नाभिकीय विखंडन से ऊर्जा निकलती है और उस ऊर्जा से ही बिजली बनेगी। तो इस ऊर्जा में क्या है, इस संयंत्र में क्या होगा, नाभिकीय ऊर्जा का यूज कराया जाता है बिजली बनाने के लिए, ठीक है। लंबा चौड़ा टॉपिक है, दो मिनट में एक्सप्लेन नहीं होगा ये, फिलहाल इसना ही समझ लो, इसमें नाभिकीय ऊर्जा है, ठीक है। स्थापना हुई दो हज़ार चौदह में, कहाँ हुई है? गोरखपुर, यूपी वाला गोरखपुर नहीं, हरियाणा में है गोरखपुर, और जिला है फतेहाबाद, फतेहाबाद, ठीक है, हो जाएगा याद। इसकी कुल उत्पादन क्षमता जो है वो अट्ठाईस सौ किलोवाट है, ठीक है, अट्ठाईस सौ किलोवाट, यानी जब ये चलेगा तो पूरे हरियाणा की बल्ले बल्ले हो जाएगी, हरियाणा में बिजली की कोई दिक्कत नहीं रहेगी। अगला है सौर ऊर्जा। वैसे तो जो सौर ऊर्जा है वो इतना फिलहाल पूरे के पूरे हरियाणा स्टेट लेवल की बात करें तो इतना ज़्यादा कारगर नहीं है, ठीक है। राजस्थान से सटे हुए जो इलाके जहां गर्मी ज़्यादा पड़ती है वहां एक्टिव भी है, लेकिन इसकी कई दिक्कत है। अब सर्दी है, बारिश है, धुंध है, उस टाइम सौर ऊर्जा काम नहीं आओगी, ठीक है। तो ये इतना ज़्यादा नहीं है, लेकिन फिर भी अगर ठीक लेवल की बात करा तो कहीं ना कहीं जब मान कर चलो बीच में हरियाणा के पास कोयला ख़त्म हो गया था तो तब ये ऊर्जा बड़ी काम आई थी, ठीक है। तो इसमें जो सौर ऊर्जा है, आ हो सकता है आने वाले समय में सौर ऊर्जा बड़ी कामयाब स्तर पर चली जा। तो पहला प्रश्न है कि एच पी जी सी एल सबसे पहला जो सौर ऊर्जा का संयंत्र है वो कहाँ लगाया गया? जो सबसे पहला जो सौर ऊर्जा संयंत्र है हरियाणा के अंदर बात करा तो सौर ऊर्जा संयंत्र जो है वो एक गांव है भूद कला, और जो पड़ा है यमुना नगर में, वहां लगाया गया। तो सबसे पहला सौर ऊर्जा संयंत्र हरियाणा में कहाँ लगाया गया? भूद कला गांव में, और वो गांव कड़ा है यमुना नगर में, ठीक है। कौन सी कंपनी का द्वारा लगाया गया? वह कंपनी है एच पी जी सी एल। क्या है? H P G C L. Full form की बात करोगे तो Haryana power generation corporation limited, ठीक है, Haryana power generation corporation limited, याद कर लोगे। चलो अब अगला प्रश्न बनेगा सौर ऊर्जा तय, हरियाणा का पहला सोलर पावर प्लांट कहाँ लगाया गया? हरियाणा का पहला सौर ऊर्जा का पावर प्लांट कहाँ लगाया गया? एक गांव है नंदा गांव, और ये गांव पड़ता है वर्तमान में चरखी दादरी जिले में, चरखी दादरी, ठीक है जी, हो जाएगा याद। अगला पूछेगा अंतरराष्ट्रीय सौर ऊर्जा मुख्यालय कहाँ है? तो वो सौर ऊर्जा मुख्यालय है गुरुग्राम में। कहाँ है? गुरुग्राम में। ये जो थे वो गैर परंपरागत ऊर्जा के तरीके हैं। इनमें गैर परंपरागत ऊर्जा के तरीका में एक तरीका और है पवन ऊर्जा का, और पवन ऊर्जा तो हरियाणा में इतना संभव ही नहीं है। अगर भविष्य में कभी संभव हुआ तो इसके लिए संभावित क्षेत्र है, यानी जहां ये ऊर्जा उत्पन्न की जा सकेगी कभी जमाने में।
भविष्य में अगर संभावित क्षेत्र बनेंगे तो दो ही क्षेत्र बनेंगे, यानी पहाड़ा में हो सके संभव, एक तो अरावली का क्षेत्र और दूसरा अपना है हरियाणा में शिवालिक की पहाड़िया का क्षेत्र। ठीक है भैया, यहाँ तक मेरे हिसाब से आप सबको बात पल्ले पड़ी होगी। ठीक है, आज इतना ही रखते हैं। जय हिंद, जय भारत।